My dear students, just अभी कुछ देर के बाद आप सभी बच्चे अपने अपने परीक्षा हॉल में चले जाएंगे, आपके सामने विज्ञान का पेपर आ जाएगा और आप लोग उस सवाल का जवाब दे रहे होंगे जो आपके परीक्षा में पूछा जाएगा। लेकिन प्यारे बच्चों, परीक्षा में जाने से पहले आप लोग इस वीडियो को एक बार पूरा देख लीजिएगा। हम बार बार आपको बोलते थे ना कि Bihar board के द्वारा जो भी क्वेश्चन पहले पूछा जाता है वह आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, और खास करके अगर आप 2023 में एग्जाम दे रहे हैं तो 2021 वाला पूरा क्वेश्चन आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। हमें पूरा विश्वास है कि आप लोग 2021 के पूरे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से देख करके जा रहे होंगे। लेकिन प्यारे बच्चों, आप लोग परीक्षा हॉल में जाएं, परीक्षा सेंटर में आप लोग प्रवेश करें, उसके पहले आप लोग यह वाला पूरा वीडियो देख लीजिएगा। 80 क्वेश्चन का एक सेट है, हम कोशिश करेंगे कि 20 मिनट में इस सेट को खत्म कर दें, तो ज्यादा समय हम आपका नहीं लेंगे, लेकिन परीक्षा से पहले आप लोग इस सेट को जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए प्यारे बच्चों, हम लोग सबसे पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। हूबहू इसी प्रकार का क्वेश्चन आपके परीक्षा में भी रहेगा, जिसमें एक से लेकर के 80 क्वेश्चन तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेगा और 40 क्वेश्चन का जवाब देना होगा। एकदम आसान आसान सा प्रश्न जैसा कि आपके परीक्षा में पूछा जाएगा वैसा ही प्रश्न प्यारे बच्चों हम यहां पर लेकर के आ गए हैं, ताकि आप लोगों को थोड़ा सा राहत मिल जाए। तो बताइए, पहला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला नंबर क्वेश्चन है कि किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? तो किस दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? प्यारे बच्चों, चाहे दर्पण हो चाहे लेंस हो, हमेशा अवतल दर्पण या अवतल लेंस की फोकस दूरी क्या होता है? ऋणात्मक होता है। तो पहला का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे पहला का बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। अब चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में क्या संबंध होता है? दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में संबंध आपको पता है ना, दर्पण की फोकस दूरी और वक्रता त्रिज्या में एफ बराबर आर बाई टू का संबंध होता है, यानी आर बराबर टू एफ का, आर बराबर टू एफ प्यारे बच्चों, तो आर बराबर टू एफ आप लोग देख लीजिए, यहां पर एफ बराबर आर बाई टू है, बी नंबर ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना, उनका जवाब बिल्कुल सही है। अब चलिए अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? तीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितना होता है? तो सामान्य दृष्टि के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर होता है, 25 सेंटीमीटर। परीक्षा में आप लोग देख लीजिएगा, ऐसा नहीं कि 25 मीटर लगा दीजिएगा, 25 सेंटीमीटर होता है और 25 सेंटीमीटर ही लगाना है। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन क्या है? श्वेत प्रकाश का कौन सा रंग किसी प्रिज्म से गुजरने के पश्चात सबसे कम झुकता है? तो सबसे कम कौन सा रंग झुकता है? सबसे कम प्यारे बच्चों लाल रंग झुकता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। सबसे कम जो है ना वह लाल रंग झुकता है, और सबसे ज्यादा की अगर बात किया जाए तो सबसे ज्यादा बैगनी रंग झुकता है, सबसे ज्यादा बैगनी रंग का झुकाव होता है और सबसे कम में होता है लाल रंग का झुकाव, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है कि मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि कैसी होती है? मानव आंख की रेटिना द्वारा बनाई गई छवि वास्तविक और सीधा होता है। पांचवा का यदि डी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं तो बिल्कुल सही जवाब है।
पांचवा का प्यारे बच्चों सही जवाब कौन सा हो जाएगा? बस, ओहो, मानव आंख की रेटिना द्वारा ना, मानव आंख की रेटिना द्वारा प्यारे बच्चों वास्तविक और उल्टा होता है, वास्तविक और उल्टा होता है। पांचवा का बी ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे पांचवा का बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही है, पांचवा का बी होगा, डी नहीं। चलिए जी अब आगे बढ़ते हैं छह नंबर क्वेश्चन की तरफ। छह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि आकाश का रंग नीला प्रतीत क्यों होता है? तो आकाश का रंग नीला प्रतीत होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। जवाब ध्यान रखिएगा, बी नंबर ऑप्शन सही होगा। उसके बाद चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। क्या कह रहा है, किस दर्पण से वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है? तो वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बनता है अवतल दर्पण से। तो यदि आपका जवाब बी नंबर ऑप्शन है तो बिल्कुल सही जवाब है। बी नंबर ऑप्शन यदि जवाब में बता रहे हैं तो आपका जवाब क्या है, बिल्कुल सही है। समझ गए ना। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन आठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। बस अस्सी क्वेश्चन ही देखेंगे, एक सेट पूरा कंप्लीट करेंगे और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन लड़ जाएंगे सेकंड सिटिंग में। प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, निम्नलिखित में कौन सा लेंस निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए उपयुक्त किया जाता है? निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। निकट दृष्टि दोष को ठीक करने के लिए हम लोग किसका उपयोग करते हैं? निकट में अवतल का उपयोग किया जाता है। और अगर दूर रहता तो, दूर रहता तो प्यारे बच्चों उत्तल लेंस हो जाएगा। दूर में उत्तल और निकट में अवतल का प्रयोग किया जाता है। जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए नौवां नंबर बता दीजिए। नौ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन उपकरण विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाता है? विद्युत धारा की उपस्थिति को दर्शाने वाला उपकरण है गैल्वेनोमीटर। ध्यान रखिएगा, नौवां का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को किसने प्रतिपादित किया था? दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को प्यारे बच्चों इसने मैक्सवेल ने, ध्यान रखिएगा किसने किया था? मैक्सवेल ने किया था। दाएं हाथ के अंगूठे के नियम को किसने किया था? मैक्सवेल ने किया था। देख लीजिए मैक्सवेल कौन सा ऑप्शन पर है? डी नंबर ऑप्शन पर है ना, तो यहां पर डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा ध्यान से समझिए। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? विभवांतर का, तो ध्यान रखिएगा विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। अगर आपसे विभव का एसआई मात्रक पूछ दे तो विभव का भी वोल्ट ही होता है। अगर आपसे धारा का एसआई मात्रक पूछ दे तो धारा का एम्पियर होता है। ध्यान रखिएगा धारा का एम्पियर होता है। अगर आपसे प्रतिरोध का पूछ दे तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक प्यारे बच्चों ओम होता है। अगर आपसे कार्य का पूछ दे तो कार्य का एसआई मात्रक जूल होता है। प्यारे बच्चों जे यू एल जूल लिखाता है हिंदी में, इस प्रकार से हम लोग जूल लिखेंगे। समझ गए ना। इस प्रकार से आप लोग ध्यान रखिएगा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट ये सब होता है। अगर आपसे आवेश का पूछ दे तो आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, आप लोग कमेंट में बताइए कि आवेश का एसआई मात्रक कुलाम्ब होता है। आवेश का एसआई मात्रक कुलाम्ब होता है। तो यह सब चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए। बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? तो किस संयोजन द्वारा प्रतिरोध का मान बढ़ता है? जवाब कौन सा होगा? ध्यान रखिएगा श्रेणी क्रम में बढ़ता है, श्रेणी क्रम में बढ़ता है, श्रेणी क्रम में बढ़ता है। अगर संयोजन क्रम रहता तो वहां पर घट जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला नंबर क्वेश्चन है कि चुंबकीय क्षेत्र की प्रकृति होती है। चुंबकीय क्षेत्र की प्रकृति वर्चुअल रियल और वर्चुअल दोनों होता है, यानी कि काल्पनिक और वास्तविक दोनों होता है। तो काल्पनिक और वास्तविक प्यारे बच्चों जवाब ध्यान रखिएगा, सी नंबर ऑप्शन में है कि वास्तविक और काल्पनिक दोनों होता है। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए कि एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो एक किलोवाट घंटा, जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा, एक किलोवाट घंटा तीन दशमलव छह गुने दस के पावर छह जूल। चौदह का यदि जवाब आपका सी नंबर ऑप्शन है तो बिल्कुल सही है, चौदह का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर क्या कह रहा है कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत प्यारे बच्चों सौर ऊर्जा हो जाएगा। पांच, यहाँ पर पंद्रह नंबर है ना, पंद्रह नंबर है ना, जरा देख लेते हैं एक बार। पंद्रह पंद्रह नंबर कौन सा है? पंद्रह नंबर, पंद्रह का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पंद्रह का प्यारे बच्चों सही जवाब कौन सा होगा? बी नंबर ऑप्शन हो जाएगा, सौर ऊर्जा, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बता दीजिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा देख लीजिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है सोलह नंबर की कौन सा लेंस अपसारी लेंस भी कहा जाता है? तो अपसारी लेंस किसको कहते हैं बताइए, सोलह नंबर क्वेश्चन। तो अवतल लेंस को अपसारी कहते हैं, और अगर उत्तल लेंस रहे तो उत्तल को प्यारे बच्चों अभिसारी कहा जाता है, उत्तल को अभिसारी कहते हैं। जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है? सत्रह नंबर क्वेश्चन है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है? तो प्रकाश के प्राथमिक वर्ण में लाल भी आता है, हरा भी आता है, नीला भी आता है, तो जवाब होगा उपयुक्त सभी, डी नंबर ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे डी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना उनका जवाब बिल्कुल सही है, समझ गए, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन नेत्र का रंगीन भाग होता है? तो नेत्र के रंगीन भाग को क्या कहते हैं? आइरिस कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन सही होगा। अट्ठारह का जो बच्चे डी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही, अठारह का डी नंबर ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बता दीजिए, अगला उन्नीस नंबर क्वेश्चन बताइए। उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, एक एचपी, एक एचपी बराबर कितना वाट होता है? एक हॉर्स पावर, तो एक हॉर्स पावर बराबर कितना होता है? सात सौ छियालीस वाट होता है ना। ए नंबर ऑप्शन देख लीजिए, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ए नंबर ऑप्शन यदि बता रहे हैं तो बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन बता दीजिए, बीसवां नंबर क्वेश्चन। बीसवां नंबर क्वेश्चन क्या है? विशालक शीशा मैग्नीफाइंग ग्लास होता है उत्तल लेंस का। बी नंबर का, बीस का बी ऑप्शन सही होगा। बीस का प्यारे बच्चों बी नंबर ऑप्शन सही होगा कि विशालक शीशा जो होता है ना वह उत्तल लेंस का होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर क्वेश्चन। यह कह रहा है जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण होते हैं। गतिशील कण क्या होते हैं? जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन होते हैं। ध्यान रखिएगा, गतिशील कण इलेक्ट्रॉन, डी नंबर ऑप्शन सही होगा। यदि आप डी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं तो आपका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। कह रहा है कि एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है? एम्पियर घंटा, तो एम्पियर घंटा किसका मात्रक होता है? ध्यान रखिएगा, शक्ति का नहीं होगा, आवेश का नहीं होगा, ऊर्जा का नहीं होगा, किसका हो जाएगा? शक्ति का, आवेश का, ऊर्जा का। एम्पियर घंटा बाईस नंबर क्वेश्चन जरा बताइए किसका हो जाएगा? एम्पियर घंटा आवेश का ही होता है, समझ गए ना।
आवेश का होता है एम्पियर घंटा, ध्यान रखिएगा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन प्यारे बच्चों जवाब आप लोग बताइए जल्दी से। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा मात्रक बाट के बराबर होता है? बाट के बराबर कौन सा होता है? तो जवाब हो जाएगा जूल पर सेकंड। बाट बराबर क्या होता है? जूल पर सेकंड होता है। जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे क्वेश्चन बता दीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन है 24 नंबर क्वेश्चन और कह रहा है कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होगा? विद्युत धारा का ऐसा मात्रक एम्पियर होता है। ए नंबर ऑप्शन सही जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए 25वां नंबर क्वेश्चन बताइए। 25 नंबर क्वेश्चन है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन उत्तरदायी है? हाँ बताइए तो आप लोग, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? आपको पता है ना कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए CO2 उत्तरदायी होता है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए CO2 उत्तरदायी होता है। तो जवाब कौन सा हो जाएगा बताइए? जवाब यहां पर कौन सा है? CO2 कहां पर है? CO2 सी नंबर ऑप्शन में है ना, तो CO2 यहां पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। प्यारे बच्चों जो भी क्वेश्चन बता रहे हैं ना, इसी टाइप के इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में भी पूछे जाएंगे। आप लोग को एकदम आराम आराम से और कोशिश करना है कि लगभग 20 से 25 मिनट में हम यहाँ 40 क्वेश्चन का जवाब दे करके और सब्जेक्टिव क्वेश्चन में लग जाएं, क्योंकि इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव होता है। समझ गए? आज के परीक्षा के लिए ना सब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट है, सब्जेक्टिव पर आपको ज्यादा ध्यान देना होगा। चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन बता दीजिए। अगला क्वेश्चन कौन सा है? 26 नंबर, 26 नंबर क्वेश्चन बताइए। या 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है जी? या 26 नंबर क्वेश्चन है कि शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो शरीर में जब भोजन पचता है तो यह उपचयन अभिक्रिया है। कौन सा? उपचयन, ए नंबर ऑप्शन। इसको ऑक्सीकरण भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ऑक्सीकरण भी बोलते हैं। जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बता दीजिए 27 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि जो कली चूना होता है उस पर जब जल डाला जाता है तब अभिक्रिया होती है। जब कली चूना पर जल डालते हैं तो उससे उष्मा बाहर निकलता है ना, तो ए ऑप्शन सही होगा। 27 का जो बच्चे ए नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। 27 का ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल जवाब आपका सही है। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन बता दीजिए। निम्नांकित में कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? चलिए भाई निम्नांकित में कौन कौन सा है? चार ऑप्शन दिया गया है, आपको बताना है क्या चारों में सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील कौन है। बताइए C U, H G, A G और ए यू, या चारों में सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील कौन है? क्वेश्चन नंबर कितना है जी? 26। क्वेश्चन नंबर नहीं 28 है। 28 नंबर क्वेश्चन बता दीजिए। 28 क्वेश्चन का जवाब कौन सा होगा? 28 क्वेश्चन का जवाब प्यारे बच्चों सी यू हो जाएगा, कॉपर। कॉपर जो है ना चारों में सबसे ज्यादा अभिक्रियाशील है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बताइए। अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि चूना जल का रासायनिक सूत्र क्या होता है? चूना जल CaOH का दी होल टू होता है। डी नंबर ऑप्शन CaOH का दी होल टू होता है। जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा, डी ऑप्शन सही होगा। समझ गए ना? देखिए CaO प्लस में यानी कि कैल-, यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड, चूने के पत्थर पर जब जल डालते हैं, H2O डालते हैं ना, तो बनता है CaOH का दी होल टू। ध्यान रखिएगा आप लोग, समझ गए।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? तीस नंबर क्वेश्चन यह कह रहा है कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, उसका पीएच मान कितना होगा? कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो लाल को अगर नीला कर रहा है तो वह पक्का क्षार होगा, और क्षार का पीएच मान क्या होता है? सात से ज्यादा, तो सात से ज्यादा तो ए ऑप्शन भी है और बी ऑप्शन भी है, तो जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, ए और बी दोनों। जो बच्चे ए और बी दोनों बता रहे हैं ना, उनका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए आगे बता दीजिए आप लोग इकतीस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इकतीसवां नंबर क्वेश्चन है कि एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? एल्काइन में, तो एल्काइन में प्यारे बच्चों कार्बन कार्बन के बीच कितने सहसंयोजक बंधन होते हैं? जवाब इसका क्या होगा? ऑप्शन में है एक है, दो है और तीन है, तो कार्बन कार्बन के बीच तीन सहसंयोजक बंधन होते हैं। यदि आपका जवाब तीन है तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बता दीजिए, ग्लूकोज का आणविक सूत्र क्या होगा? ग्लूकोज का आणविक सूत्र होता है C six H twelve O six, A number option सही होगा। बत्तीस का जो बच्चे ए नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना, उनका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। उच्च बसीय अम्लों के सोडियम लवण क्या कहलाते हैं? उच्च बसीय अम्लों के सोडियम लवण को हम लोग क्या कहते हैं? साबुन कहते हैं। ध्यान रखिए क्या कहते हैं? साबुन कहते हैं। जवाब हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। जवाब प्यारे बच्चों ए नंबर ऑप्शन होगा, अगर बता रहे हैं तो बिल्कुल सही है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। सारे बच्चे एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, सारे बच्चे एक बार वीडियो को जरा आप लोग लाइक करिए तो जल्दी से, और बताइए सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं? सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को एल्डिहाइड कहा जाता है ना। चौंतीस का ए ऑप्शन सही होगा। चौंतीस का जो बच्चे ए नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। सारे बच्चे एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और प्यारे बच्चों अगर हो सके तो शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अभी हम आपको बता रहे हैं। इसी लेवल का क्वेश्चन हूबहू क्वेश्चन तक आपके परीक्षा में लड़ जाएगा इस सेट से, तो आप लोग बस चिंता मत करिए और जल्दी से जवाब बताइए। पैंतीस नंबर क्वेश्चन में आप बढ़ जाते हैं। पैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? आवर्त सारणी के किसी आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु संख्या, बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की परमाणु संख्या बढ़ती है कि घटती है? पैंतीस नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, सही जवाब कौन सा होगा? तो जवाब हो जाएगा घटती है। जवाब क्या हो जाएगा? घटती है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? निम्नांकित तत्वों को उनके अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाएं। तो अधातु गुण के अनुसार बढ़ते क्रम में सजाना है तो लिथियम हो जाएगा, बेरिलियम हो जाएगा, कार्बन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन। बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बता दीजिए, सैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? सिलिकॉन क्या है? तो सिलिकॉन के बारे में हम आपको बताए थे ना, सिलिकॉन एक उपधातु होता है। सिलिकॉन क्या होता है? उपधातु होता है। सी ऑप्शन होगा बिल्कुल सही जवाब। चलिए अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लीजिए, निम्नांकित में कौन विद्युत धनात्मक तत्व है? विद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? तो जवाब ध्यान रखिएगा, सोडियम जो है वह विद्युत धनात्मक है। सोडियम जो है वह विद्युत धनात्मक तत्व है, याद रहेगा ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं उनचालीस नंबर क्वेश्चन की तरफ। सेकंड सिटिंग वाले बच्चों आप लोग पूरा रट लेना इसको, सेकंड सिटिंग वाले बच्चों आप लोग पूरा रट लेना एक एक क्वेश्चन को, बहुत सारे क्वेश्चन यहां से टकराएंगे, समझ गए ना, सारे सेकंड सिटिंग वाले बच्चे यहां से रट लेंगे। चलिए बताइए फटाफट से, टिहरी बांध का निर्माण किस प्रदेश में किया गया है? टिहरी उत्तराखंड में है प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा उत्तराखंड में है, तो उनचालीस का बी ऑप्शन सही होगा, ध्यान रखिएगा उनचालीस का बी नंबर। अब चलिए चालीस नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, निम्नांकित में किस धातु के किरोसिन में डुबा करके रखा जाता है? इसके बाद कोई मटेरियल मेरा नहीं आएगा, इसके बाद सीधे जाना है और परीक्षा दे करके चले आना है। और विश्वास रखिएगा परीक्षा बहुत ही जबरदस्त जाएगा, परीक्षा एकदम आपका बढ़िया जाएगा जी, चिंता नहीं करना, एकदम आसान आसान सा क्वेश्चन होगा। बताइए तो निम्नांकित में किस धातु को किरोसिन तेल में डुबा करके रखते हैं? जवाब तो आपको पहले से ही मालूम होगा कि सोडियम को रखते हैं, जवाब तो पहले से मालूम होगा कि सोडियम को किरासन तेल में डुबा करके रखा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अपमार्जक से बनाए जाते हैं, क्या बनाए जाते हैं भाई? अपमार्जक से क्या बनाए जाते हैं? तो आपको पता है कि सर्फ एक्सेल हो जाएगा, शैम्पू हो जाएगा, इजी सरफ हो जाएगा। यहां पर डी ऑप्शन कर लीजिए उपयुक्त सभी। पर यहां कह रहा था कि अपमार्जक से बनाए जाते हैं, अपमार्जक से क्या बनता है? तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। आगे बताइए बयालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सौर सेल में किसका उपयोग किया जाता है? सौर सेल में सिलिकॉन का उपयोग होता है, बी ऑप्शन सही होगा। सौर सेल में प्यारे बच्चों सिलिकॉन का उपयोग किया जाता है। बयालीस का बी ऑप्शन कितने बच्चे बता रहे हैं? बिल्कुल सही है आपका जवाब। चलिए आगे बढ़ रहे हैं अब तैंतालीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने के ईंधन में नहीं किया जाता है? देखिए उधर लिखा हुआ है नहीं होता है, तो निम्नलिखित में किसका उपयोग खाना बनाने के ईंधन में नहीं होता है? तो खाना बनाने के ईंधन में प्यारे बच्चों जवाब ध्यान रखिएगा सीएनजी का नहीं होता है। बाकी बायोगैस, एलपीजी, कोयला सबसे खाना बनता है, लेकिन सीएनजी से खाना नहीं बनता है। चलिए आगे आप लोग बता दीजिए, two C U plus O two से टू सी यू ओ बन गया, क्या हो रहा है? देखिए ऑक्सीजन आकर किसके साथ जुड़ रहा है ना, यानी कि ऑक्सीकरण हो रहा है, तो यह ऑक्सीकरण चौवालीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, ऑक्सीकरण हो रहा है। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। अब पैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है जरा इसको देखिए, निम्नलिखित में कौन सा समीकरण संतुलित नहीं है? चलिए भाई चार समीकरण दिया गया है और कह रहा है कि संतुलित समीकरण कौन नहीं है, तो संतुलित कौन नहीं है? H two plus C L two से हो गया टू एच सी एल, यह तो संतुलित है। PbNO3 का the whole twice PbO plus NO2, हमें लग रहा है कि बी नंबर 45 का प्यारे बच्चों हमारे ख्याल से बी नंबर जो ऑप्शन है ना यह संतुलित नहीं है, समझ गए? हाँ बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल भी संतुलित नहीं है। इधर ऑक्सीजन देख लीजिए ना, तीन दूनी छह है, इधर एक दो दो चार एक पांच ही है, तो बिल्कुल भी संतुलित नहीं है, बाकी सब संतुलित है। इधर हाइड्रोजन चार हो जाएगा, इधर भी हाइड्रोजन चार, ऑक्सीजन दो, ऑक्सीजन दो। चलिए के सी एल ओ थ्री हो जाएगा, टू के टू के थ्री ओ, तीन दूनी छह ऑक्सीजन, तीन दूनी छह ऑक्सीजन। बी नंबर ऑप्शन ही आपका सही जवाब होगा। एक क्वेश्चन इस प्रकार का रहेगा आपके परीक्षा में ना, केमिस्ट्री में इस प्रकार का एक क्वेश्चन जरूर रहेगा। चलिए छियालीस नंबर क्वेश्चन बताइए। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, उदासीन विलयन का पीएच मान कितना होता है? उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है, तो जवाब ए ऑप्शन होगा। छियालीस का जो बच्चे ए नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए अगला क्वेश्चन बता दीजिए, सैंतालीस नंबर।
निम्नलिखित में कौन दुर्बल अम्ल है? तो दुर्बल अम्ल कौन सा हो जाएगा? दुर्बल अम्ल हो जाएगा प्यारे बच्चों H two S O four H C L H O three C C H three C double O H. यहाँ ध्यान रखिएगा सी ऑप्शन सही होगा। अड़तालीस नंबर बता दीजिए कि क्या कह रहा है, क्रायोलाइट किसका अयस्क है? आप लोग बताइए, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन बताइए कि क्रायोलाइट तो एल्युमिनियम का हो जाएगा। किसका? एल्युमिनियम का हो जाएगा। डी नंबर ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे डी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना, उनका बिल्कुल सही है। आगे बता दीजिए आप लोग, आगे कह रहा है कि पोटेशियम की परमाणु संख्या, पोटेशियम का कितना होता है? सत्रह। उनचास का ए नंबर ऑप्शन कितने बच्चे बता रहे हैं? उनचास का ए नंबर ऑप्शन सत्रह होता है, बिल्कुल नहीं, उन्नीस होता है। पोटेशियम का उन्नीस होता है। बहुत सारे बच्चे सत्रह बताएंगे, बिल्कुल गलत हो जाएगा, उन्नीस होता है। चलिए जी आगे, परमाणु संख्या आप लोग कम से कम बीस तीस को याद रखिएगा जरूर। चलिए, फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम क्या होता है? मेथेनोइक अम्ल। फॉर्मिक अम्ल का आईयूपीएसी नाम मेथेनोइक अम्ल। पचास का ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए आगे बताइए अब इक्यावन नंबर क्वेश्चन। इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इथाइल एल्कोहल का अनुसूत्र क्या होता है? इथाइल एल्कोहल का C two H two O H होता है ना। बावन का यहाँ इक्यावन का सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, इक्यावन का बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए आगे बता दीजिए अब अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, थोड़ा सा फास्ट हम लोग देखेंगे। एल्काइन कौन है? एल्काइन बताइए, बावन नंबर क्वेश्चन में बता दीजिए कि एल्काइन कौन है? सी टू एच टू प्यारे बच्चों एल्काइन है। ए ऑप्शन जो बच्चे बता रहे हैं ना, उनका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए आगे बता दीजिए तिरपन नंबर कह रहा है कि चीनी का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो चीनी का होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। तिरपन का बी ऑप्शन सही होगा, तिरपन का बी नंबर ऑप्शन आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद बता दीजिए चौवन नंबर क्वेश्चन, चौवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच सहसंयोजक बंधन की संख्या कितनी होती है? तो एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच, एसिटिलीन में ध्यान रखिएगा, एसिटिलीन में कार्बन कार्बन के बीच तीन सहसंयोजक बंधन होते हैं, तो डी ऑप्शन होगा बिल्कुल सही जवाब। समझ गए ना? चलिए, चाहे तो दो न तो तीन, पांच सात तो सहसंयोजक बंधन किसी का नहीं होता है, तो गलती से भी आप उसमें नहीं लगा सकते हैं। चलिए पचपन नंबर क्वेश्चन क्या क्या कह रहा है? श्वसन के अध्ययन के लिए उपयोग किए जाने वाले बीज कौन सा है? तो श्वसन के अध्ययन के लिए प्यारे बच्चों सूखे बीज, उबले हुए बीज, अंकुरित बीज, कुचले हुए बीज। जवाब हो जाएगा अंकुरित बीज, बी ऑप्शन सही होगा। पचपन का जो बच्चे बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन बताइए, अब हम लोग पहुंचने वाले हैं बहुत जल्द ही अस्सी नंबर क्वेश्चन पर। कह रहा है कि मानव वृक्क किस प्रणाली का एक हिस्सा है? तो मानव वृक्क जो है ना वह उत्सर्जन का एक हिस्सा है। छप्पन का सी ऑप्शन जो बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है। चलिए छप्पन का सी ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही है आपका। आगे बता दीजिए संतावन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? पौधों में जाइलम निम्नांकित में किसके परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है? तो जाइलम के बारे में आपको पता है ना, जाइलम होता है जो जल के जल के वहन के लिए, यानी कि पानी। संतावन का ए नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए अंठावन नंबर बता दीजिए।
अंठावन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, श्वसन के दौरान कौन सी गैस निकलती है? श्वसन के दौरान, तो श्वसन के दौरान CO2 gas निकलती है। अंठावन का ए ऑप्शन होगा। जो बच्चे अंठावन का ए नंबर ऑप्शन बता रहे हैं, हम लोग सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन लेते हैं, छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो यही ना पूछ रहा है कि श्वसन के दौरान तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। चलिए आगे बता दीजिए उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, जरा देख लीजिए ध्यान से। फलों को पकाने में निम्न में से किसका, किससे नियंत्रित, फलों को पकने को निम्न में से किससे नियंत्रित किया जाता है? उनसठ नंबर क्वेश्चन, तो जवाब आप लोग ध्यान रखिएगा इथिलीन को, सी ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे सी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका जवाब बिल्कुल सही है। चलिए साठ नंबर क्वेश्चन जरा बताइए, न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है उसको क्या कहते हैं? साठ नंबर क्वेश्चन बताइए, न्यूरॉन का वह हिस्सा जहां जानकारी हासिल की जाती है उसे डेंड्राइट बोला जाता है। समझ गए ना, उसे डेंड्राइट, जो सबसे आगे वाला भाग होता है ना, इस प्रकार से चित्र बनता है, हम आपको बताए थे भी, समझ गए। इस प्रकार से प्यारे बच्चों चित्र बनता है, हम आपको बताए थे ना, और इसमें जो कलिका निकला हुआ रहता है ना, इसी को डेंड्राइट्स कहा जाता है, इसी को सबको क्या कहा जाता है, डेंड्राइट्स कहा जाता है। सब कुछ हम आपको बता चुके हैं। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन बताइए, निम्नांकित में से कौन आपातकाल का हार्मोन है? आपातकाल का हार्मोन किसे कहा जाता है बताइए? तो चारों में आपातकाल का हार्मोन कौन सा हो जाएगा? एड्रीनलिन को प्यारे बच्चों आपातकाल का हार्मोन कहते हैं, एड्रीनलिन को, ए ऑप्शन सही होगा, सही जवाब हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद बता दीजिए बासठ नंबर क्वेश्चन, हाँ जी बासठ नंबर क्वेश्चन बताइए, निम्नलिखित में से कौन अनैच्छिक क्रिया नहीं है? अनैच्छिक क्रिया नहीं है, आ, उल्टी हो जाएगा, अत्यधिक लार निकलना, चबाना, दिल का धड़कना। अत्यधिक लार निकलना। बासठ का सही जवाब कौन सा होगा? बासठ का सही जवाब हो जाएगा चबाना। यह अनैच्छिक क्रिया नहीं है, जब मन होगा तब चबाएंगे, ऐसे ही मुंह नहीं चलते रहता है। तो सही जवाब होगा डी नंबर ऑप्शन। आगे बता दीजिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, मानव में गर्भ की अवधि कितनी होती है? मानव में गर्भ की अवधि होता है नौ महीना, तो नौ महीना में तीस से गुना कर दीजिए, नौ तीन सत्ताईस, दो सौ सत्तर हो जाएगा ना, दो सौ सत्तर दिन। ए ऑप्शन सही जवाब होगा, ए ऑप्शन प्यारे बच्चों बिल्कुल सही जवाब होगा। आगे बताइए चौसठ नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, गंगा एक्शन प्लान कब शुरू हुआ था? चौसठ नंबर क्वेश्चन बताइए, गंगा एक्शन प्लान उन्नीस सौ पचासी में शुरू हुआ था। बी नंबर ऑप्शन सही जवाब होगा। जो बच्चे बी नंबर ऑप्शन में है उनका बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, पैंसठ नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन निम्नांकित में किसमें होता है? तो मुकुलन द्वारा होता है ईस्ट में, ए ऑप्शन सही होगा। एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि जो आपसे न बन सकता है। टोटल क्वेश्चन आपको पढ़ाया गया है, टोटल क्वेश्चन हम आपको बताए हैं, तो एक एक क्वेश्चन का जवाब आप लोग बना सकते हैं। आप में है क्षमता इतना कि आप लोग दे सकते हैं इन सभी क्वेश्चन का जवाब, इतना हम आपको काबिल बना दिए हैं। छियासठ नंबर बताइए, निम्न में से कौन सी बीमारी श्वसन तंत्र से संबंधित है? तो श्वसन तंत्र से संबंधित बीमारी कौन सा है देख लीजिए, तो निमोनिया हो जाएगा। छियासठ का सही जवाब कौन सा होगा? निमोनिया भी हो जाएगा और टीबी, टीबी और निमोनिया।
टीबी और निमोनिया, टीबी भी श्वसन तंत्र से ही होता है एक तरीके से। डी ऑप्शन में आप लोग लगा लीजिएगा, चाहे तो डी ऑप्शन होगा नहीं तो सी ऑप्शन होगा। निमोनिया तो होता है, टीबी के बारे में हाँ ठीक है, डी ऑप्शन लगा लीजिए, बी और सी दोनों लगा लीजिए आप लोग, ठीक है ना, बी और सी दोनों लगा लीजिए। चलिए सड़सठ नंबर में बता दीजिए, मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में किसका पाचन नहीं करता है? किसका पाचन नहीं कर पाते हैं ना? मनुष्य और अन्य मांसाहारी जीव निम्नलिखित में किसका पाचन नहीं कर पाते हैं? तो किसका पाचन नहीं कर पाते हैं? सेल्यूलोज का। सड़सठ का प्यारे बच्चों बी ऑप्शन सही होगा, सेल्यूलोज का पाचन, ओह, सेल्यूलोज का पाचन नहीं कर पाते हैं, बी ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना उनका बिल्कुल सही है। चलिए अब हम लोग अड़सठ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, दस क्वेश्चन और बच गया है। कह रहा है कि ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या होता है? तो ब्रेन हेमरेज का, ठीक है, ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या होता है? हाइपरटेंशन होता है, ध्यान रखिएगा। ब्रेन हेमरेज का मुख्य कारण क्या होता है? हाइपरटेंशन, ध्यान रखिएगा, सी ऑप्शन सही होगा, हाइपरटेंशन। अड़सठ का सी ऑप्शन सही जवाब होगा। चलिए उनहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए प्यारे बच्चों जल्दी से, निम्न में से परजीवी पादप का उदाहरण क्या है? परजीवी पादप, तो उनहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, उनहत्तर नंबर क्वेश्चन सही जवाब कौन सा होगा? ध्यान रखिएगा, परजीवी पादप है कस्कूटा, बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। उसके बाद बताइए सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है जी, हृदय से रक्त को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है किसके द्वारा? निलय के द्वारा। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब होगा। जो बच्चे बी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। आगे बता दीजिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए क्या कह रहा है, हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि कौन सी है? इकहत्तर नंबर क्वेश्चन बताइए, हाइड्रा में अलैंगिक जनन की विधि होती है मुकुलन, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। फिर बताइए अगला क्वेश्चन बहत्तर नंबर, बहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जनन संचारित रोग कौन सा है? सिफिलिस, गोनोरिया, एड्स, इनमें से सभी। बहत्तर का सही जवाब कौन सा होगा? ध्यान रखिएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, जिसमें सबसे खतरनाक है यह वाला। चलिए जी आगे बताइए आप लोग तिहत्तर नंबर कह रहा है कि पुष्प का सबसे बाहरी भाग क्या कहलाता है? तिहत्तर नंबर क्वेश्चन, तो जवाब ध्यान रखिएगा, पुष्प का बाहरी भाग को हम लोग बाह्य दलपुंज बोलते हैं। तिहत्तर का ए ऑप्शन बता रहे हैं तो बिल्कुल सही है। चलिए चौहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए आप लोग कि ब्लड समूह ए में कौन सा एंटीबॉडी होता है? ब्लड समूह ए में प्यारे बच्चों बी एंटीबॉडी होता है। चौहत्तर का सी ऑप्शन होगा। जो बच्चे चौहत्तर का सी नंबर ऑप्शन बता रहे हैं ना उनका बिल्कुल सही होगा, चौहत्तर का सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए, पचहत्तर नंबर क्वेश्चन बता दीजिए कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा निम्नलिखित में से कौन नहीं नियंत्रित करता है? तो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा पचहत्तर का सही जवाब कौन सा होगा बताइए। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा प्यारे बच्चों सी, गैस्ट्रिन नहीं करता है, जवाब ध्यान रखिएगा। छिहत्तर नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पादप पादप वृद्धि हार्मोन कौन सा है, यानी कि पौधों में जो वृद्धि हार्मोन होता है वह कौन सा होता है? तो जिब्रेलिन ही होता है, ए ऑप्शन सही होगा। उसके बाद प्यारे बच्चों सतहत्तर नंबर क्वेश्चन, सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, हार्मोन स्रावित होता है कहां से? हार्मोन अंतःस्रावी ग्रंथि से स्रावित होता है ना, तो सतहत्तर का ए ऑप्शन सही होगा। जो बच्चे सतहत्तर का ए ऑप्शन बता रहे हैं बिल्कुल सही है। आगे बता दीजिए आप लोग अठहत्तर नंबर, अठहत्तर नंबर कह रहा है कि मनुष्य में मुख्य, मनुष्य के मुख में कितने जोड़े लार ग्रंथियां पाई जाती है? तीन जोड़ा, सी ऑप्शन होगा। अठहत्तर का जो बच्चे सी ऑप्शन बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही है। और अब प्यारे बच्चों उनासी, उनासी ऊपर चला गया। कह रहा कि एंड्रोजन क्या है? एंड्रोजन क्या है जी? एक मेल हार्मोन है, ध्यान रखिएगा, ए ऑप्शन होगा, एक मेल हार्मोन है। और सबसे लास्ट क्वेश्चन है कि मटर को अपने प्रयोग के लिए किसने चुना था? तो मटर को अपने प्रयोग के लिए मेंडल ने चुना था। टोटल 80 क्वेश्चन बता दिए हैं, इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन लड़ेगा। और हाँ, आपको यहां पर एक प्रॉमिस करना होगा कि आज सर हम 80 में 80 करके आएंगे। प्यारे बच्चों, आज 80 में 80 करके आना है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। और सब्जेक्टिव में भी हम टोटल आपको बता दिए हैं, तो जाइए सेकंड सिटिंग वाले जितने सारे भी बच्चे हैं आराम से जाइए और बिंदास होकर के आप लोग परीक्षा दीजिए। बिल्कुल आप लोग का परीक्षा बहुत बढ़िया जाएगा, हमारा आशीर्वाद आपके साथ है जी। आप लोग जाइए और एकदम मन लगा करके परीक्षा दीजिए, पूरा कॉपी भर दीजिए आप, एकदम सही सही प्रश्न, सही सही जवाब से, ऐसा नहीं कि गलत जवाब से कॉपी भरना है, सही सही जवाब से पूरा कॉपी भर दीजिए। तो चलिए प्यारे बच्चों, फिर मिलते हैं आपसे हम शाम वाले क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।